हाँ, ये वाला कार्ड तो वाकई बहुत स्पेशल है, क्योंकि ये है मेरे डैट के लिए तो अब तुम बोलो अब के शेहर में बहुत सारे लोग होंगे जो कोट और पैंट पहनते होंगे लेकिन सचाई ये है शिंचन तुम यहां कब आए? थोड़ी देर हो गई डैट ठीक है कुछ कहना चाते हो वैसे आपको पता है डैट, मुझे भी अपने दोस्तों की बहुत याद आती है अब क्या करूँ लेकिन इसमें दुख्य होने की कोई बात नहीं है जैसे कि मेरी प्यारी डेश चल गई है लेकिन मैं उसे फिर भी खाऊंगा इसी को तो असली दोस्ती कहते हैं डेट तो आईए अब आपको दिखाते हैं कुछ बाजार में आए नए खिलोनों को इन खिलोनों को आज कल बच्चे बाद करते हैं मैंने तो सुभाई इसे न्यू यर का गिफ्ट दे दिया था फिर क्या हुआ देखो मिच्सी शीन चैन अब एक बड़ा भाई बन गया इसलिए ये गिफ्ट इसे फ्यूचर में अच्छा बनने में मदद करेगा अजीब बात है मैंने अभी अभी पोस्ट बॉक्स देखा है मैं कार्ज पोस्ट करके भी आया अब सब को वक्त पर कार्ज मिल जाएंगे अरे क्या हो गया मिच्सी वो सब लोग अहां चले गए उजे लगता है वो अभी तक पहुंचे ही नहीं है दादा जी उदेर देखी दादा जी दादा जी हम इदेर है अरे शिंचन बेटा मैं यहां हूँ क्या यह हमसे पहले पहुँच गया अरे तो क्या हुआ इसे क्या फरक बढ़ता है यह सब तुम्हारी वज़ा से हुआ है तुम फ्रेश होने के लिए जो चली गई थी हेलू दादाजी हैपी न्यू येर सबको हैपी न्यू येर क्या बात है आज तुम हम से पहले ही पहुँच गए वा तुमने सही कहा पहले पहुँचना तो मेरी आदत है वैसे तो हम लोग भी टाइम पर ही पहुच गए थे बस थोड़ा सा फ्रेश होने के लिए बीच में रुप गए थे इसलिए हमें देर हो गई तुम बहाने बना रहे हो ना हाँ ऐसा ही है मेरे पीछे रहो तुम वाल तू बाते मत करो यह कभी नहीं बतलेंगे अरे सर ऐसे तो मशीन खराब हो जाएगी मेरी समझ में नहीं आ रहा है आप लोग रेस क्यों लगा रहे हैं बिटी मैं तो बहुत आराम से चल रहा था इन्होंने दौर लगानी शुरू कर दी ऐसा क्यों करते हो तुम नहीं यह मैंने नहीं यह तुमने शुरू किया था अरे तुम्हारे मुकाबले मेरे पैर लंबे हैं और तुम्हें लगता कि मैं भाग रहा था कम से कम न्यू येर के वक्तों मैं रिलाक्स करना चाहता था अगर यहीं पर इनका ये हाल है तो ये घर पहुँचकर क्या करेंगे हैरी मेरी समझ में नहीं आ रहा क्या करें अरे इनके हाल पर छोड़ दो और आप भी खयाल रखा कीजे हैरी हीमावारी के सामने ज़रा ठीक से पेशाया कीजे माने का किया अच्छा आप सबका यहां आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मुझे लगता है कि सफर लंबा था आप लोग ठक गये होंगे देखे सब लोग एक साथ कार में नहीं जा सकता है इसलिए कुछ को टैक्सी में आना पड़ेगा मैं टैक्सी में नहीं जाना चाहता इससे अच्छा होगा कि मैं ट्रेन से ही चला जाओ यह तो तुमने बिल्कुल सही बात कही तुम ट्रेन से घर वापस चले जाओ हम जरूरी लोग हैं हम जाएंगे अच्छा तो यह मतलब है तो पहले हम यह फैसला करने के कौन सबसे ज़्यादा जरूरी है कम से कम मैं तो जाओंगा है क्यूँके कार तो मैं ही ड्राइव करूंगा ना बच्चो का खयाल रहने के लिए मुझे भी जाना होगा ना और मैं नए साल क खाना बनाने में मीसी की मदद करने वाली हूए मैं भी तुम लगों की मदद करूंगी और मैं ही मावारी को क्वांटम की कहानी पढ़के सुनाऊंगा मैं तो सोच कर आया हूँ कि बच्चों को अच्छी कहानिया सुनाऊंगा मुझे पूरा यकीन है कि ये जूटा बहाना बना रहा है इन तीनों को ले जाना जरूरी नहीं है देखी अब सिर्फ एक ही जना अंदर आ सकता है तो आप मेंसे वो आजाए जो ज़्यादा ठका हुआ महसूस कर रहा है मुझे लगता है कि मैं ठीक हूँ क्योंकि मेरे पैर और हाथ दोनों से ही काम कर रहे हैं मेरे भी मैं योगा एक्सपार्ट हूँ मुझे नहीं लगता कि तुम्हें अपने उपर इतना वजन डालना चाहिए मैं तुम्हें करके दिखाऊं क्या ये देखो धनुरासन ये देखो दो चार सो पुशप तो ऐसे ही लगा लेता हूँ मैं बाए बाए खर्टी मिलते हैं खुश्बू अच्छी आ रही है ना ये दिश तो बहुती अज्जी बनी है क्या बढ़िया स्वाद है क्या आप लोग इसे नहीं खाने वाले हैं अपने नाना जी को खिलाव वो थक गये हैं बेटा तुम हमारे बारे में बिल्कुल चिंता मत करो समझे दूम ये लो आप लोगों को भूक लगी होगी ना आ जाईए चलिए आप लोग खाना खा लीजे थोड़ दर पहले हमने कसक की थी इसलिए थोड़ी भूक लगी है चलो खाना खा ही लेते हैं यह लीजे आप भी लीजे लीजे ना प्लीज़ चलो खाना खाना जाते हैं और माम इने बहुत असानी से खाना लेती हैं है ना माम मिट्सी तुम्हें तो पताई है कि मुझे गोल वाली राइस बॉल ज्यादा पसंद है तुमने चौक और क्यों बनाई है तुम्हें गोल वाली ही बनानी चाहिए थी अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आपको चुछ और खालीजे न मुझसे ऐसी बाते करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई वैसे अगर आप चाहें तो मैं आपके लिए गोल राइस बॉल बना सकती हूँ नहीं अब तुम्हें कोई स्पेशली बनाने की जरूरत नहीं है मैं ये गोल वाली ही खालूँगा देखो खाना खाते वक्त बोलना अच्छी बात नहीं है चौकोर वाली मुझे पसंद है चाहो तो तुम्हें गोल दे देंगे तुम चाहे जो भी बोलो लेकिन तुम्हें पता है मुझे हमेशा से गोल वाली ही पसंद है बात बताओं राइस बॉल हमेशा चौकोर होती है चलो यहां से चलते हैं आज तो दादा जी जीतेंगे नहीं नहीं देखर तो लगता है कि नाना जी भी जीत सकते हैं कुछ भी कहना मुश्की है दोनों की लाड़ियों की दिमाग गर्म हो चुके हैं तरश को गोर से देखे अपनी नाक का नाक खुले रखे प्रेसला किसी भी वक्त हो सकता है इस बार यह खंच हो जाए इसके बार मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं खोलूगा